नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Neera Bhan, गायनाकोलॉजिस्ट, ऑब्स्टेट्रिशियन और लेप्रोस्कोपिक सर्जन। आज हम चर्चा कर रहे हैं कि infertility या बांझपन में laparoscopy का क्या रोल है। Laparoscopy आपके infertility का कारण पता करने में बहुत हेल्प करती है और उसी सिटिंग पे अक्सर हम उसी का इलाज भी कर देते हैं, जिससे कि आप नेचुरली कंसीव करने में ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। जैसे कि पहली चीज़, अगर आपकी ट्यूब्स बंद हैं, मैंने infertility के कारण पहले भी एक वीडियो में डिस्कस करे हैं। अगर ट्यूब्स बंद हैं तो अंडा और स्पर्म कैसे मिलेंगे? तो laparoscopy में हम एक दूरबीन डाल के आपका यूट्रस, ट्यूब्स, ओवरीज और आसपास की चीज़ें पेट के ज़रिए देखते हैं। कई बार ट्यूब्स इस एंड से बंद होती हैं और कई बार यहाँ से बंद होती हैं, कई बार बीच से बंद होती हैं। अगर यहाँ से कोई जाला है या इसका मुंह बंद हो गया है, जिसे फाइमोसिस कहते हैं, तो हम दूरबीन के ज़रिए ही इन जालों को सफा करके, सेपरेट करके और ट्यूब का मुंह अक्सर खोल देते हैं। अगर यहाँ से बंद है तो नीचे से हिस्ट्रोस्कोपी, जो हमने पहले भी एक वीडियो में बात करी है, उसके थ्रू एक पतली सी फाइन एक प्लास्टिक की तार समझ लीजिए, वो डाल के इसे खोलते हैं। कि पॉलीसिस्टिक ओवरीज आजकल 10 में से 2 लड़कियों को पाई जाती है। ज़्यादातर केसेस में दवाई और टीकों के माध्यम से हम अंडा बनाने में सक्षम रहते हैं, किंतु कुछ cases resistant to medicine and injections होते हैं। उन केसेस में दूरबीन के साथ, लेप्रोस्कोप के साथ हम laparoscopic ovarian drilling यानी कि कुछ fine punctures in the ovaries करते हैं, जिससे कि हार्मोनल बैलेंस आ जाता है और कम दवाइयों के साथ एक अच्छा अंडा बनने में अक्सर हम समर्थ रहते हैं। endometriosis एक और चीज़ है जिसमें ओवरी में कई बार एंडोमेट्रियोमा बन जाता है या ये सारा एरिया जालों से चिपक जाता है और इसकी भी फाइनल डायग्नोसिस laparoscopy या दूरबीन से होती है। ये वर्ल्ड ओवर एक्सेप्टेड चीज़ है और इस यही इसका बेस्ट इलाज होता है। ओपन सर्जरी की अपेक्षा laparoscopy बहुत ही कामयाब चीज़ है एंडोमेट्रियोसिटिक सिस्ट निकालने में, उसके डिपॉजिट्स को डिस्ट्रॉय करने में, निकालने में और उससे चिपकी हुई चीज़ों को सेपरेट करने में। कभी-कभी और तरह की ओवेरियन सिस्ट जैसे कि डर्मॉइड सिस्ट होती हैं, वो भी laparoscopy के ज़रिए निकाल दी जाती हैं। कई बार ट्यूब्स में पानी भरा होता है, जिसे hydrosalpinx, हाइड्रो मतलब वाटर, सेल्पिक्स मतलब ट्यूब होती है। आजकल का ये कॉन्सेप्ट है कि ये गंदा पानी अगर बच्चेदानी में आए तो ये स्पर्म्स की मोटिलिटी को रिड्यूस करता है, इसलिए बच्चा होने में बाधा डालता है। इसलिए अगर ऐसी चीज़ मिले और आप बच्चा चाह रहे हो तो इसको क्लिप कर देना चाहिए। दूसरी ट्यूब अगर स्वस्थ है तो आपकी एक ट्यूब से बच्चा हो सकता है। कभी-कभी यूट्रस में अंदर जाले होते हैं या बाहर और कोई सूजन करके, ट्यूबरकुलोसिस करके और कई कारण करके जाले बने होते हैं, और ये एडहीजन्स भी लेप्रोस्कोप और हिस्ट्रोस्कोप के थ्रू क्लियर करे जा सकते हैं। कभी-कभी यूट्रस की शेप पैदाइशी तौर पे एबनॉर्मल होती है कि जैसे बीच में एक दीवार या पर्दा हुआ या बड़े-बड़े fibroids हुए तो जो कि कंसेप्शन में बाधा डाल रहे हैं। ये भी लेप्रोस्कोप और हिस्ट्रोस्कोप के ज़रिए क्लियर करी जा सकती हैं, ट्रीट करी जा सकती हैं और आपको एक स्वस्थ बेबी हम देने में कामयाब हो सकते हैं। अगर आपको laparoscopy के बारे में और कोई जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए, I shall try to answer them. और हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद रहा। हम जल्द ही आपको अगले वीडियो के संग मिलेंगे। नमस्कार।